ग्यारह मई के शिरोधान में सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि हर कदम में वरदाता से वरदान प्राप्त कर मेहनत से मुक्त रहने वाले अधिकारी आत्मा भवा। मेहनत कब लगती है? जब हम अपनी बुद्धि लगाते हैं, जब हम घबराते हैं, जब हम क्वेश्चन करते हैं, जब हम गलत रास्ते पर चलते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि जो हैं ही वरदाता के बच्चे, उन्हों को हर कदम में वरदाता से वरदान स्वतः ही मिलते हैं, पर उनका बच्चा बनना ज़रूरी है, उसके लिए कंडीशंस हैं। वरदान ही उनकी पालना है, वरदानों की पालना से ही पलते हैं। जो भी हम वरदान पढ़ रहे हैं वही हमारे लिए पालना है। और परमात्मा से सुबह चार बजे अमृत वेला में जो thoughts आते हैं, जो संकल्प आते हैं हमारी लाइफ को बेटर करने के लिए, हमें सुझाव देने के लिए, हमें गाइडेंस पाने के लिए, as a friend, as a companion, as a सदगुरु परमात्मा जो हमें देते हैं वो अमृत वेला में मिलता है। उस समय भी हमें वरदान मिलते हैं। बिना मेहनत के इतनी श्रेष्ठ प्राप्तियाँ होना, इसे ही वरदान कहा जाता है। तो उसमें कोई मेहनत नहीं लगती, फटाफट फटाफट हर काम होना शुरू होता है, फटाफट फटाफट तो हम अपने अंदर की कमज़ोरी पर, कमियों पर हम विजय पाते हैं। तो जन्म जन्म प्राप्ति के अधिकारी बन गए। हर कदम में वरदाता का वरदान मिल रहा है और सदा ही मिलता रहेगा। अधिकारी आत्मा के लिए दृष्टि से, बोल से, संबंध से वरदान ही वरदान है। परमात्मा कहते हैं अधिकारी आत्मा, अधिकारी कौन है? जिसको अधिकार मिलता है। अधिकारी आत्मा के लिए दृष्टि से, बोल से, संबंध से वरदान ही वरदान है। परमात्मा की दृष्टि हमारे ऊपर पड़ना, परमात्मा के बोल से हम जो सुने वो भी, और परमात्मा के साथ में जो हमारा संबंध है उसके द्वारा भी हम एज अ स्टूडेंट जो भी हम वरदान पढ़ रहे हैं और वो हमारे टीचर, उससे भी। omshanti.